हेलो गाइस हावा यू इस ब्रिक पीस को मैंने रोट साइट से कलेट किया है मैंने सोचा तक इसके उपर हम लोग एक प्लैंट लगाएंगे रूट ओबर ब्रिक बनाएंगे और सबसे पहले इसके उपर हम लोग कुछ क्रियेटिव करना होगा तब ही देखने में अच्छा लगेगा तो मैंने सोचा इसके उपर एक वाल का एक स्ट्राक्चर दिया जाए वीडियो को स्टार्ट करते हैं देख लेते कैसे हम लोग वाल का स्ट्रक्चर दे रहे हैं झाल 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 कि आप लोग देख सकते हो कितना आसन तरीके से हम लोगों ने वाल का स्ट्रक्चर दे दिया है कैसा लग रहा है ऐसा वाल का स्ट्रक्चर हमें कमेंट करके जरूर बताना तो चलिए हम लोग इसके उपर एक प्लैंट को सिफ्ट कर देते हैं यह जो प्लैंट आप लोग देख रहे हैं फाइकस रूमपी का इसे हम लोग कटिंग से लगा है थे अगर आप लोग कटिंग वाला वीडियो नहीं देखें जल्दी से देख लीजी हमने लिंक दे दिया है ह्वाइ कर देखें लोग कर देखें लोगा है गाइज आप लोग देख सकते हो कितना अच्छा रूट्स ग्रो हुआ है सबसे पहले इस प्लैन को आम लोग पानी में रखते हैं सो गाइज आप लोग देख सकते हो मैं इस प्लास्टिक के पॉट में प्लैन्ट लगा रहो आप लोग बोटल का वेस्ट ना करके आप लोग बोटल में प्लैन्ट लगा सकते हो गईस अगर स्वाइल की बात किया जाए कौन से स्वाइल हम लोग इस्तमाल कर रहे हैं कुछ लिंक हम लोग उन्हें दिया है आप लोग जाके देख सकते हो फाइकर स्वाइल प्लैन का रूट बहुत छोटा छोटा है तो बांधने की जरूरत नहीं है अपने आप ग्रिप कर लेगा इस ब्रिक पीस को गईस हम लोग एक सीजन का ग्रोथ देंगे उसके बाद इसके उपर बॉनसाइ का काम करेंगे सबसे पहले हम लोग को रूट्स डेवलप करना होगा क्योंकि जितना रूट्स ग्रोव होगा उतना देखने में अच्छा लगए का ओल्ड लुक आएगा आप लोग के बांचाई पर गाइस नेक्स अपडेट देखने के लिए मेरे चनल को सब्सक्राइब कर लीजिए कैसे एक सिंपल सी देखने वाला प्लैन को हम लोग बांचा में कनवर्ट करने वाले हैं फूल अपडेट आप लोग को मिलता रहेगा सो वीडियो में कुछ यूनिक जानने को मिलाई तो एक लाइक कर दीजिए फ्रेंड के सथ सेर कीजिए इस वीडियो को सो मिलते एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई टेक केर कर दो